हेलो फ्रेंड्स, आज के एपिसोड में बताएँगे दांतों को देखकर लोगों के गुण स्वभाव की करें पहचान। कोई व्यक्ति जब सामने आता है तो उसका चेहरा ही पहला परिचय होता है, अतः चेहरा देखकर बहुत कुछ जाना जा सकता है। इसी प्रकार से विभिन्न प्रकार के दांतों को देखकर व्यक्ति के गुण स्वभाव के बारे में जानकारी की जा सकती है। आइए इस जानकारी के क्रम में आगे बढ़ें। शरीर में विभिन्न प्रकार के अलग-अलग अंग अलग-अलग तरह की सूचना और जानकारी देते हैं। इसी प्रकार से किसी व्यक्ति के दांतों से गुण स्वभाव की जानकारी की जा सकती है। दांतों की अलग-अलग बनावट, दांतों की व्यवस्था, क्रम और उनके भिन्न-भिन्न मॉडल अलग-अलग तरह की बातें बताते हैं। यदि किसी के दांत आपस में सटे हुए हों और दांतों के बीच में बिल्कुल स्पेस ना हो, दांत चमकीले हों, तो ऐसे लोग व्यवस्थित सोच वाले होते हैं। दांतों के बीच में मसूड़े एकदम भरे हों तो ऐसे लोगों का जीवन बहुत ही संघर्षपूर्ण होता है, लेकिन ये काम करने का संकल्प ले लेते हैं तो आगे बढ़ते चले जाते हैं। दांतों के बीच थोड़ा स्पेस हो, ऐसे लोगों का हृदय बच्चों की तरह साफ होता है। ये परिस्थितियों से नहीं घबराते हैं, परंतु ये अंदर से कमजोर होते हैं। दोनों दांतों के बीच गैप ना हो, दोनों दांत बिंदी की तरह सटे हुए हों, तो ऐसे लोग काम को सोच विचार कर करने वाले होते हैं। यदि किसी के दांत लंबाई लिए हों तथा सफेद हों तो ऐसे लोग शर्मीले स्वभाव वाले और किसी की बातों की परवाह ना करने वाले होते हैं। यदि किसी के दांत कुल्हाड़ी की तरह दिखाई पड़े तो उसके लिए ऐसा लक्षण काफी फायदेमंद होता है। यदि मसूड़े दांत के ऊपर सटे हुए हों तो जीवन में संघर्ष ज्यादा करना पड़ेगा और हो सकता है कि प्रगति के लिए कठिनाई उठानी पड़ सके। दांतों के दोनों तरफ यदि गैप हो तो धोखा मिलने की संभावना ज्यादा रहती है। ऐसे लोग पैसों से ज्यादा रिश्तों को महत्व देते हैं। व्यक्ति के गुण स्वभाव को समझने के लिए भिन्न-भिन्न जानकारी और वीडियो हम पब्लिश करते रहेंगे, जिससे लोगों का जीवन सुखमय हो सके। धन्यवाद।